हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम त्रिकोणमिति का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पे हल करेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, इस प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन कम से कम आपका चार से पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, आपके सामने क्वेश्चन है कि यदि three cot A equal to four, तो जांच कीजिए कि one minus tan square A upon one plus tan square A equal to cos square A minus sine square A. अर्थात आपको यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड्स, चेक करना है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों आपस में बराबर है कि नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को हल करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहले क्या करेंगे, आप लिखेंगे हल। लिखने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे कि जो यहाँ पे मान दिया होता है उसको यहाँ पे लिख लीजिए। कितना दिया है friends, three cot A equal to कितना दिया है फ्रेंड्स, फोर। अब फ्रेंड्स क्या करेंगे कि इस थ्री को यहाँ पे क्या कीजिए, पक्षांतर कीजिए। तो काट ए इक्वल टू कितना हो जाएगा, चार बटा के तीन। अब काट ए का फार्मूला लिखेंगे फ्रेंड्स, तो काट ए का फार्मूला कितना होगा, यहाँ लिख लीजिए। काट ए का फार्मूला होता है फ्रेंड्स आधार बटा के, आधार बटा कितना होता है फ्रेंड्स, लंब होता है, ठीक। यहाँ लिख लीजिए, इसको ऊपर कर लेते हैं, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स, आधार बटा के लंब लिखने के बाद यहाँ पे काट ए का मान कितना दिया, चार बटा के तीन, चार बटा के तीन लिख लीजिए। आधार देखिए कितना है फ्रेंड्स, चार, तो यहाँ पे लिख लीजिए। आधार के मान कितना आ गया फ्रेंड्स आपका, आधार का मान आ गया चार, और लंब का मान कितना आ गया फ्रेंड्स, यहाँ पे लिख लीजिए, लंब का मान आ गया तीन। अब फ्रेंड्स क्या करेंगे कि जब भी आपको यहाँ पे क्वेश्चन जो है इसको जब सिद्ध करना होता है तो आप क्या करेंगे कि इसका आप क्या करेंगे, कास, साइन और टेन ए निकालेंगे। इसके लिए आपको तीन भुजा पता होना चाहिए, जिसमें से यहाँ पे दो भुजा पता है, तीसरी भुजा आपको ज्ञात करना है। तो उसके लिए क्या करते हैं फ्रेंड्स, पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं। तो यहाँ पे लिखिए पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय लगाइए। फ्रेंड्स क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। फ्रेंड्स ये सभी फार्मूले आप सभी को याद हो गए होंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, कर्ण का स्क्वायर, आधार कितना है चार है तो चार का स्क्वायर कीजिए, प्लस लंब कितना है तीन है तो तीन का स्क्वायर कर लीजिए। अब यहाँ पे हल कीजिए, देखिए चार का स्क्वायर कितना करेंगे, चार चौको सोलह होगा, तीन का स्क्वायर कितना होगा, तितली के नौ। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर मान कितना आ गया फ्रेंड्स, सोलह और नौ जोड़ेंगे पच्चीस आ जाएगा। ठीक, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर हटाने के लिए क्या करते हैं, दोनों पक्षों का रूट लेंगे। जब रूट लेते हैं तो यहाँ पे कर्ण आपका बाहर निकल जाएगा, पच्चीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा, पाँच। तो फ्रेंड्स आपका कर्ण कितना आ गया, पाँच। यहाँ पे कर्ण लिख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या करेंगे, कर्ण लिखेंगे कि कर्ण बराबर पाँच आ गया। अब फ्रेंड्स चलिए अब प्रश्न को देखते हैं कि आपको सिद्ध क्या करना है। देखिए फ्रेंड्स ये प्रश्न आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे सिद्ध करना है कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड सिद्ध करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करेंगे, आप टेन ए निकालिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखिए tan A, tan A, tan A का फार्मूला कितना होता है फ्रेंड्स, लंब बटा के आधार होता है, तो लंब बटा के आधार लिख लीजिए। देखिए लंब का मान कितना है फ्रेंड्स, यहाँ से देख लीजिए, लंब का मान है तीन, तीन, आधार कितना है फ्रेंड्स, चार है, तो चार कर लीजिए। टेन ए का मान ज्ञात कर लिए फ्रेंड्स। अब क्या करेंगे, कास ए का ज्ञात कर लीजिए। देखिए यहाँ पे लिखेंगे कास ए, कास ए का फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, आधार बटा के कर्ण, तो आधार बटा के कर्ण लिख लीजिए यहाँ पे। देखिए आधार का मान कितना है फ्रेंड्स, आधार का मान चार, तो चार लिखिए, और कर्ण कितना है, कर्ण पाँच है, तो पाँच लिख लीजिए। अब इसके बाद देखिए साइन ए की आवश्यकता है, तो यहाँ साइन ए का भी मान ज्ञात कर लीजिए। साइन ए बराबर क्या होता है, लंब बटा के कर्ण होता है, तो लंब बटा कर्ण लिखिए। लंब का मान कितना है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ से तीन है, लंब का मान तीन रख लीजिए, अपान कर्ण कितना है पाँच है, तो पाँच रख लीजिए। फ्रेंड्स देखिए tan A cos A sec A आप ज्ञात कर फ्रेंड्स देखिए यही सिद्ध करना है। ये देखिए टेन ए कास ए और साइन ए अभी ऊपर आप हल किए हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो ये tan A cos A sine A यहाँ पे रख के देखेंगे दोनों पक्ष बराबर हो रहे हैं कि नहीं। यहाँ पे रख के हल कीजिए, देखिए वन माइनस टेन ए का मान कितना है तीन बटा के चार, तो तीन बटा के चार को होल स्क्वायर कर लेंगे अपान, और यहाँ पे देखिए वन प्लस टेन ए का मान कितना है तीन बटा के चार, तीन बटा के चार को होल स्क्वायर बराबर कास ए का मान कितना है चार बटा के पाँच, तो चार बटा के पाँच होल स्क्वायर है, तो होल स्क्वायर कीजिए माइनस साइन ए का मान कितना है तीन बटा के पाँच, तो यहाँ तीन बटा के पाँच का होल स्क्वायर करेंगे। इसी को हल करके देखेंगे फ्रेंड्स कि दोनों पक्ष बराबर हो रहे हैं कि नहीं। चलिए हल करते हैं। देखिए एक हो गया माइनस ये इसका तीन बटा के चार को होल स्क्वायर का मान कितना होगा, तितली के नौ हो जाएगा और चार चौको सोलह का स्क्वायर, तो स्क्वायर कर लीजिए, अपान करेंगे वन प्लस यहाँ पे कर लीजिए फ्रेंड्स कितना होगा कि ये देखिए तितली के नौ होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा चार चौको सोलह हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसका चार चौको सोलह कर लेंगे, ये पचास पच्चीस करेंगे माइनस ये तीन का स्क्वायर करेंगे तितली के नौ होगा और चार पाँच पच्चीस होगा। ठीक है, अब इसी को हल करना है फ्रेंड्स। अब जितना जल्दी इसको हल कर लीजिए, यहाँ से स्क्वायर हट जाएगा फ्रेंड्स, स्क्वायर नहीं रहेगा। देखिए वन माइनस नाइन बटा के सोलह है तो सोलह कीजिए अपान वन प्लस नौ बटा के सोलह है तो सोलह कर लीजिए इक्वल टू, देखिए हर बराबर इधर है तो हर बराबर है तो पच्चीस लिखेंगे और सोलह माइनस नौ कर लीजिए। ठीक है, अब फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना है, इसके बाद देखिए इसको हल कीजिए। तो इसको हल करेंगे तो सोलह माइनस नौ बटा के कितना हो जाएगा, यहाँ पे सोलह अपान यहाँ पे सोलह के सोलह, यानी कि सोलह प्लस नौ बटा के सोलह होगा बराबर। अब सोलह में से नौ घटाइए फ्रेंड्स, जब आप सोलह में से नौ घटाएंगे तो आपका सात बचेगा, अपान पच्चीस है तो पच्चीस, ठीक। इसी को देखिए फ्रेंड्स हल करना है। अब देखिए सोलह में से नौ घटाएंगे कितना बचेगा आपका, सात बचेगा, सात अपान सोलह है तो सोलह कर लीजिए, अपान पूरा क्या सोलह में नौ जोड़ेंगे कितना होगा फ्रेंड्स, पच्चीस होगा तो पच्चीस लिखिए, और इसके बटा में कितना है सोलह, और इक्वल टू ये सात बटा के पच्चीस आया, घटाने के बाद तो सात बटा के पच्चीस कर लीजिए। अब फ्रेंड्स जब बटा के बटा आता है तो इसको पलट देते हैं, चलिए इसको पलटते हैं। देखिए सात बटा के सोलह, यहाँ गुणा का चिन्ह देंगे तो ये पलट जाएगा, यानी सोलह ऊपर चला जाएगा, पच्चीस नीचे आ जाएगा, इक्वल टू कितना हो जाएगा सात बटा के पच्चीस। अब सोलह से सोलह काट लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स कितना हो रहा है आपका, अब देखेंगे तो ये सात बटा के इधर पच्चीस बचेगा और इसको हल करने के बाद सात बटा के पच्चीस आया है। देखिए दोनों पक्ष अब जब देखेंगे फ्रेंड्स तो दोनों पक्ष बराबर है, तो यहाँ पे लिखेंगे left hand side equal to right hand side. तो फ्रेंड्स यही आपको सिद्ध करना था कि एक पक्ष और दूसरा पक्ष जो दिया था उसमें दोनों पक्ष बराबर है कि नहीं। तो यहाँ हल करने के बाद आया है लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। तो फ्रेंड्स ये कथन क्या है, सत्य है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।